So guys welcome back to another comparison video और इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूं Samsung A15 5G versus Samsung F23 5G। अब ये जो F23 5G smartphone है वो बेस्ट सेलर smartphone है। अमेज़न पर भी ये काफ़ी ज़्यादा बिका है, काफ़ी ज़्यादा सेल होने वाला smartphone है और बजट में भी है, राइट, और काफ़ी अच्छे फीचर्स भी लेकर आता है। लेकिन इन दोनों में से अब जो Samsung A15 5G है, इन दोनों में से कौन सा फ़ोन अच्छा है ये मैं इस वीडियो के लास्ट तक आपको बता दूंगा कि कौन सा फ़ोन आपके लिए बेस्ट हो सकता है, कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। तो आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। चलिए बात करते हैं सबसे पहले इन दोनों की डिस्प्ले की। तो देखिए A15 5G में जो आपको मिलता है वो सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है जो कि 6.5 इंचेस में है, 396 PPI पर बेस्ड है, 800 निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। तो इस तरह से ये हो जाता है A15 5G का डिस्प्ले। F23 5G की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको TFT LCD मिलता है, मतलब थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, ओके, और 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें आपको मिलता है। साइज की बात करी जाए तो 6.6 इंचेस में है, 400 PPI पर बेस्ड है। प्रोटेक्शन कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की मिल जाती है। तो इस तरह से Samsung F23 5G का डिस्प्ले मिलता है आपको। लेकिन इन दोनों में से कौन सा डिस्प्ले अच्छा है ये आपके मन में क्वेश्चन हो सकता है। तो चलिए इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। तो जो सबसे अच्छा डिस्प्ले आपको मिलेगा वो Samsung A15 5G में है। एकदम बेस्ट और विनर डिस्प्ले जो है वो Samsung A15 5G का है। बात करते हैं अब यहाँ पर हम कैमरा की। तो देखिए कैमरा जो है Samsung A15 5G में आपको 50 MP में मिलता है जो कि एक मेन कैमरा है, और 5 MP में आपको सेकेंडरी कैमरा मिल जाता है जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है। 2 MP में आपको मैक्रो कैमरा मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो ये ट्रिपल रियर सेटअप पूरे होते हैं। OIS का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है Samsung A15 5G में। चलिए बात करते हैं अब यहाँ पर हम इसकी मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग की। तो फुल HD video record आप कर सकते हैं with 30 FPS Samsung A15 5G से। जबकि अगर मैं बात करूँ कैमरा की Samsung F23 5G के, तो इसमें आपको 50 MP में मेन कैमरा मिल जाता है और 8 MP में अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलता है और 2 MP में मैक्रो कैमरा मिलता है। और मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करी जाए तो 4K video record आप कर सकते हैं Samsung F23 5G से। सेल्फी कैमरा की बात कर लेते हैं तो फ्रंट कैमरा आपको जो मिलता है A15 5G में वो 13 MP में है और Samsung F23 5G में जो फ्रंट कैमरा है वो 8 MP में दिया गया है। तो इस तरह से ये होता है और यहाँ से आप फुल HD video record कर सकते हैं। दोनों में से कोई एक कैमरा चूज़ करने की बात करी जाए या फिर कौन सा कैमरा अच्छा है अगर ये बात करी जाए तो देखिए यहाँ पर F23 5G का जो कैमरा है वो विनर है, क्योंकि आपको इसमें एक अच्छा कैमरा मिलता है, उसके साथ आपको 4K video recording जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो Samsung F23 5G जो है वो विनर है। चलिए बात करते हैं अब यहाँ पर हम फ्रंट कैमरा की। तो देखिए फ्रंट कैमरा में A15 5G winner है। तो इस तरह से फ्रंट कैमरा देखा जाए तो F23 5G का भी ठीक है, लेकिन जो विनर है वो A15 5G है। चलिए बात करते हैं अब यहाँ पर हम चिपसेट की। तो देखिए चिपसेट जो है वो MediaTek Dimensity 6100 plus मिलता है जो कि 6 nm पर बेस्ड है Samsung A15 5G में। F23 5G की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको चिपसेट दिया गया है स्नैपड्रैगन 750G जो कि एट एन एम पर बेस्ड है और एंड्रॉयड 12 पर ये आपको मिलेगा f23 5g, जबकि A15 5g जो है वो एंड्रॉयड 14 का अपडेट लेकर आया है। तो इस तरह से ये हो जाता है। अब इन दोनों में से कौन सा चिपसेट अच्छा है ये आपके मन में क्वेश्चन हो सकता है। तो देखिए Samsung A15 5g जो है वो विनर है चिपसेट में, राइट। काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको देगा f23 5g के comparison में। बैटरी की बात कर लेते हैं तो देखिए बैटरी जो है A15 5g में पाँच हज़ार एम एच का आपको मिलता है, जो कि 25 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। F23 5g की मैं बात कर लेता हूँ तो देखिए यहाँ पर आपको जो बैटरी मिलता है वो पाँच हज़ार एम एच का मिलता है और 25 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। तो इस तरह से ये हो जाते हैं। लेकिन दोनों में से कोई एक बैटरी अगर चूज़ करने की बात करी जाए तो यहाँ पर जो बैटरी वो दोनों ही अच्छे हैं, जो बैटरी है वो दोनों ही बढ़िया है, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। और मैंने आपको बताया स्पेसिफिकली कि कौन सा फ़ोन बेस्ट है, कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी है आपके लिए, डिस्प्ले में, कैमरा में, चिपसेट में, राइट। तो आपने अभी तक डिसाइड कर लिया है तो काफ़ी अच्छी बात है। अगर आप, आप अभी भी कंफ्यूज हैं तो मैं आपको बता देता हूँ कि Samsung A15 5g जो है वो अभी रिसेंट लॉन्च smartphone है, या फिर मैं कहूँ तो एकदम न्यू smartphone है, जबकि f23 5g जो है वो ओल्डेस्ट में कह सकता हूँ क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ओल्ड हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा नहीं फिर भी ये ओल्ड हो चुका है इसके comparison में, राइट। तो इस तरह से A15 5g अगर आप बाय करते हो तो काफ़ी अच्छा smartphone ये है। लेकिन अगर आपको चाहिए भाई फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग तब तो आप Samsung F23 5g की तरफ ही जाइए, क्योंकि फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग आपको यहीं देखने को मिलेगी, जबकि फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का कोई इतना ज़्यादा काम नहीं रहता है रियल लाइफ में, राइट। आप अगर डे टू डे के टास्क परफॉर्म करवाते हैं तो कोई फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग ही थोड़ी आप जो है वो रिकॉर्ड करते रहेंगे। तो इस वजह से Samsung A15 5g जो है वो भी एक अच्छा smartphone है। बाकी आप बताइए कौन सा smartphone आपको अच्छा लगता है, कौन सा आपको बाइक करना है। तो चलिए मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.